Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, अगर आप IGNOU के students हैं तो आपके साथ एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ रही है, जैसा कि students एक दो दिनों से ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। अगर आप दिसंबर 2023 के एग्ज़ाम के लिए अपने Assignment अभी सितंबर में सबमिट करने जा रहे हैं तो उन students के साथ एक प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि अभी दिसंबर एग्ज़ाम के लिए आपको जो Assignment है वो 2022-23 के सबमिट करने हैं। ऐसे में कुछ Assignment ऐसे हैं जो IGNOU की वेबसाइट से चले गए, यानी कि यहाँ पर आप देखेंगे जब आप Assignment के पोर्टल पर जाएंगे, यहाँ पर जैसे कि मैं गया Assignment के ऑप्शन पे, यहाँ पर Assignment पे क्लिक किया, बैचलर डिग्री प्रोग्राम पे क्लिक किया, तो यहाँ पर आप देखेंगे अगर आप, आप बीएजी या बीए ऑनर्स का कोई प्रोग्राम है आपका और उसके लिए Assignment अभी दिसंबर 2023 एग्ज़ाम के लिए सबमिट करेंगे तो आपको 2022-23 का Assignment बनाना है जिसमें 2023, जिसमें जनवरी 2023 मेंशन हो। पर यहाँ पर 2022-23 का Assignment जो है वो यहाँ पर हटा दिया है लिस्ट से। यहाँ पर सिर्फ 23 और 24 का Assignment है, 22-23 का जो Assignment है यहाँ पर लिस्ट में नहीं है। ऐसे में students का कमेंट आ रहा है, बहुत सारे स्टूडेंट मैसेज कर रहे हैं कि ये जो Assignment है यहाँ पर नहीं है, तो ऐसे में हम अपने Assignment कहाँ से डाउनलोड करेंगे। तो अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम आ रही है तो आप थोड़ा वेट करें, क्योंकि यहाँ पर ये जो Assignment अभी नहीं आ रहे हैं, ये सर्वर, ये सर्वर प्रॉब्लम है। अभी दो चार दिन में ये जो Assignment है आपके ये वेबसाइट पर दोबारा से आ जाएंगे। इसमें टाइम भी लग सकता है, क्योंकि कई कई बार ऐसा होता है कि आपके जो Assignment है वो वेबसाइट से, क्योंकि लास्ट ईयर भी ऐसा ही हुआ था, कुछ Assignment जो है वेबसाइट से कुछ टाइम के लिए हटा दिए गए थे, पर दोबारा से वो जो Assignment है वेबसाइट पर दोबारा आ गए थे। तो इस बार भी ऐसा ही हुआ है। अभी ये जो आपके Assignment 2022-23 के यहाँ पर वेबसाइट पर नहीं है, पर कुछ दिनों में यहाँ पर इसे अपडेट कर दिया जाएगा। अब कितने दिनों में अपडेट किया जाएगा ये कुछ कह नहीं सकते हैं, पर अगर आप यहाँ पर चाहते हैं कि जल्द से जल्द आपके ये जो 2022-23 का Assignment है वो अपडेट हो जाए, क्योंकि आपका सितंबर मंथ आ गया है और आपको Assignment भी 30 सितंबर तक बनाने हैं, तो आपको क्या करना होगा, आपको IGNOU को आपको एक तो आपको क्या करना होगा, आपको IGNOU को एक कंप्लेंट रजिस्टर करनी होगी। कंप्लेंट रजिस्टर करने के लिए आपको क्या करना होगा, सिंपली आपको गूगल पे सर्च करना है IGNOU आई, आपको सिंपली सर्च करना है IGNOU ग्रीवियंस। यहाँ पर जब आप IGNOU ग्रीवियंस डालेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा आपके सामने, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं IGNOU ग्रीवियंस मैंने सर्च किया, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर ये आ गया है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर अपनी कंप्लेंट जो है वो रजिस्टर करनी है। सबसे पहले आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले तो आपको यहाँ पर ग्रीवियंस में सिलेक्ट करना है क्या क्वेरी है आपकी। तो आपकी जो जो भी क्वेरी है, मान लीजिए यहाँ पर जो भी क्वेरी है आपके आपसे रिलेटेड, जैसे कि मैंने यहाँ पर Assignment पे क्लिक किया क्योंकि आपके Assignment यहाँ पर अपडेट नहीं है, तो यहाँ पर Assignment पे क्लिक किया। इसके बाद आपको यहाँ पर सब्जेक्ट, अब सब्जेक्ट में क्या, तो यहाँ पर Assignment का क्वेश्चन पेपर या Assignment का क्या है, तो यहाँ पर क्वेश्चन पेपर। इसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद आपको यहाँ पर आपका जो भी रीजनल सेंटर है, इनरोलमेंट नंबर क्या है, स्टूडेंट नेम क्या है, इसके बाद प्रोग्राम क्या है, email ID, mobile number, query. यहाँ पर क्वेरी में आपको क्या करना है, आपका Assignment जो भी अपडेट नहीं है यहाँ पर, वो यहाँ पर आपको लिखना है कि आपकी क्वेरी क्या है। इसके बाद यहाँ पर फाइल यहाँ पर अपलोड करनी है। यहाँ पर फाइल आप क्या अपलोड करेंगे, आपको वो स्क्रीनशॉट शेयर करना है कि यहाँ पर आपके Assignment जो है वो लिस्ट से हटा दिए गए, यहाँ पर देन सबमिट करना है। तो ऐसे अपनी जो कंप्लेंट है आपको रजिस्टर करनी है कि आपके जो Assignment है वो वेबसाइट से हटा दिए गए हैं, अब वहाँ पर आपके जो Assignment है वो नहीं आ रहे हैं, तो जल्द से जल्द उसे अपडेट किया जाए। तो ऐसे आप अपनी कंप्लेंट रजिस्टर करवा सकते हैं। तो दोस्तों आई होप आपको वीडियो समझ आई होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।